अस्सलामुअलैकुम दोस्तों। दोस्तों, कुवैती अधिकारियों ने 1461 प्रवासियों को गिरफ्तार किया है। Kuwait में अधिकारियों ने आश्चर्यजनक कंपेन चलाए। इन कंपेन के जरिए Kuwait में रेसिडेंसी कानून के उल्लंघनकर्ता और वांटेड प्रवासियों को गिरफ्तार किया गया। अधिकारियों ने पूरे दो हफ्ते तक कंपेन चलाए। कंपेन ऐसी जगह चलाए गए जहां पर प्रवासियों की रोलचोल ज़्यादा रहती है। इन आश्चर्यजनक कंपेन में 1461 प्रवासियों को गिरफ्तार किया गया। इन सभी प्रवासियों को डिटेंशन सेंटर में भेजा गया है। वहां से इन पर जुर्माना लगाकर इनके फिंगरप्रिंट लेकर हमेशा के लिए Kuwait से निर्वासित कर दिया जाएगा। साथ ही कुवैती इंटीरियर मिनिस्टर द्वारा घरेलू क्षेत्र से निजी क्षेत्र में रेसिडेंसी ट्रांसफ़र की सुविधा खोले जाने के बाद कम से कम पचपन हज़ार गैरमुल्की घरेलू कामगारों ने अपने रेसिडेंसी को निजी क्षेत्र में ट्रांसफ़र किया है। दोस्तों, डोमेस्टिक वर्कर की ये बहुत बड़ी संख्या है। ये लोग वे हैं जो अपने काम से खुश नहीं थे। वह इन्होंने अपने आर्टिकल 20 को निजी क्षेत्र में ट्रांसफ़र किया है। दोस्तों, ये सुविधा अब ख़त्म कर दी गई है। बताया है कि अब काफ़ी समय तक डोमेस्टिक वर्कर अपने रेसिडेंसी को निजी क्षेत्र में ट्रांसफ़र नहीं कर सकेंगे और जिसने अपने रेसिडेंसी को निजी क्षेत्र में स्थानांतरित कर लिया है उन्हें काफ़ी सुविधाएं प्राप्त होंगी। पचपन हज़ार घरेलू कामगार ने अपने रेसिडेंसी स्थानांतरित किए हैं। साथ ही Philippines से Kuwait नर्सिंग डॉक्टर का पहला समूह पहुंचने वाला है। ये समूह में कम से कम डेढ़ सौ नर्स हैं जो कि फीमेल और मेल हैं। ये फैसला Kuwait और फिलीपीन की बैठक के बाद लिया गया। बताया है कि Kuwait ने काफ़ी समय से फिलीपीन के नर्सिंग स्टाफ को हायर नहीं किया था, इन पर प्रतिबंध लगा रखा था। तकरीबन डेढ़ साल पूरे होने के बाद Kuwait ने ये फैसला लिया और अब Philippines से Kuwait डेढ़ सौ नर्सिंग स्टाफ आने वाले हैं। इसके बाद दूसरे समूह को बुलाया जाएगा।
तो दोस्तों, ये थी Kuwait की कुछ इम्पोर्टेंट अहम तरीन ख़बरें जो हमने आप तक शेयर करी। ऐसी ही ख़बरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और साथ में अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करें। मिलते हैं इसी तरह के नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह।